Welcome to BYJU'S classes. नमस्कार दोस्तों, BYJUs ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम लोग 11 अगस्त की खबरों को लेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे नेशनल एंड इंटरनेशनल अफेयर, या कह सकते हैं नेशनल इवेंट और इंटरनेशनल इवेंट या घटनाएं। पहला टॉपिक है only UGC can cancel exam, Supreme Court told. अब देखिए ये एक लाइन में आपको मिल गया। अब यहां से आप इस खबर को बस इतना समझ लीजिए। अब आगे हम लोगों को जानकारी हासिल करना है कि यूजीसी है क्या, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का काम क्या है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की स्थापना कब हुई थी, इन सब की चर्चा हम लोग करेंगे। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, अब देखिए यहीं पर आपके दिमाग में आ गया सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट कहाँ है? नई दिल्ली में है। और सुप्रीम कोर्ट संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 124 में सुप्रीम कोर्ट आता है, जिसे उच्चतम न्यायालय कहा जाता है। और सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? वन प्लस थर्टी पहले था, अब थर्टी थ्री हो गया, याद रखेंगे। यानी कि अब जो है वन प्लस थर्टी थ्री, तीन और बढ़ गई संख्या, तो 34 जो है कह सकते हैं कुल मिलाकर के न्यायाधीशों, यानी एक मुख्य न्यायाधीश chief justice of India and other justice who is also appointed by president, यानी यह सब किसके द्वारा नियुक्त होते हैं? राष्ट्रपति इन्हें नियुक्त करता है। तो अनुच्छेद 124 में सुप्रीम कोर्ट होगा, जिसका हेडक्वार्टर या मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली है। तो नई दिल्ली से ही सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है कि यूजीसी जो है, सिर्फ यूजीसी को यह अधिकार है, यह राइट्स है कि वह एग्जाम कैंसिल कर सकता है। तो इस तरह से दिया हुआ है कि शिक्षा मंत्रालय के तहत यूजीसी अधिनियम 1956 के अनुसार भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया। यानी यूजीसी की स्थापना कब हुई? 1956 में। अब दोस्तों यहां पर थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूंगा कि 28 ऑफ दिसंबर 1953 में, ये डेट भी याद रखिएगा, it is also important date about UGC. तो यानी कि तात्कालीन, उस समय तात्कालीन शिक्षा मंत्री कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आजाद। तो मौलाना अबुल कलाम आजाद ने औपचारिक तौर पर यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की नींव रखी थी। कब रखी थी? याद रखेंगे 1953 को। तो एक डेट ये भी है। फिर उसके बाद एक्ट के तहत 1956 में इसे पारित किया गया। यानी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग विश्वविद्यालयी शिक्षा के लिए, यानी यूनिवर्सिटी एजुकेशन के विभिन्न मेजरमेंट्स या मापदंड को समन्वय, निर्धारण और अनुरक्षण हेतु 1956 में संसद के अधिनियम द्वारा एक स्वायत्त संगठन है। ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है, याद रखेंगे। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? यूजीसी का भी दिल्ली में है। इसके चेयरमैन कौन है? प्रोफेसर डीपी सिंह। अब हम लोग देखिए इसमें से ये फैक्ट निकला, दो सुप्रीम कोर्ट से संबंधित फैक्ट निकला 1953, यानी एक ही खबर से 4 से 5 फैक्ट आपको मिले। Now we have to discuss second news. This is also important news for your exam. Delhi airport introduces air Suvidha. तो ये क्या है एयर सुविधा? तो एयर सुविधा एक वेब पोर्टल है, सीधे सीधे आ जाएगा कि एयर सुविधा क्या है, आपकी परीक्षा में वन लाइनर क्वेश्चन आएगा। तो एयर सुविधा क्या है? तो दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड, यहां डायल, ये भी याद रखिएगा फुल फॉर्म इसका। Delhi International Airport Limited has developed a web portal. क्या है ये web portal? Air Suvidha for India bound international passengers, यानी किसके लिए? भारत आधारित अंतरराष्ट्रीय यात्रियों के लिए यह पोर्टल विकसित किया गया है, जिसका नाम क्या है? एयर सुविधा। और दोस्तों एक बात और बता दें कि इसमें किसकी किसकी सहायता, यानी कितने लोगों ने मिलकर, यह भी पूछ लेगा कि इससे रिलेटेड कौन-कौन लोग हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। जैसे विभिन्न राज्य मंत्रालय यानी राज्य सरकारें, जिस राज्य में वो इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा, साथ-साथ नागरिक उड्डयन मंत्रालय यानी सिविल एविएशन मिनिस्ट्री एंड और कौन सा, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय यानी health ministry and foreign affair यानी एक्सटर्नल अफेयर्स कह सकते हैं या विदेश मंत्रालय। तो यानी विदेश मंत्रालय, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, नागरिक उड्डयन मंत्रालय और विभिन्न राज्य की सरकारें जहां पर यह एयरपोर्ट स्थित है। टू रिमेंबर यानी ministry of health and family welfare कौन है, ये ध्यान रखेंगे, तो डॉक्टर हर्षवर्धन। सुब्रमण्यम जयशंकर ये कौन है, विदेश मंत्री हैं। और ministry of civil aviation Hardeep Singh Puri. तो ये फैक्ट है, ये तीनों याद रखिएगा। ये और विभिन्न राज्य की सरकारें मिलकर के यह वेब पोर्टल स्थापित की हैं, तो इनमें इन लोगों का योगदान है। तो देखा आपने, यहां से भी आपको प्रीलिम बेसिक पॉइंट डिस्कस करना है। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे। Now we have to discuss third topic. It is also important for your exam because यहां से सीधे-सीधे प्रश्न आ जाते हैं कि what is the full form of SEBI, who is the director of SEBI, SEBI की फाउंडेशन कब हुई थी। तो इस तरह से, तो इससे संबंधित जो आज खबर है, पहले हम लोग न्यूज देखते हैं। तो in term of the executive director position, SEBI said that the two third यानी 67% of the total post can be filled by internal leaders and the remaining one third, यानी कि सेबी ने अपने कार्यकारी निदेशक पदों के नियमों में संशोधन किया है, अमेंडमेंट किया है, चेंज किया है कि अब दो तिहाई पदों की भर्ती में आंतरिक उम्मीदवारों से किया जाएगा, इंटरनल लोगों को लिया जाएगा ऑफिशियल, और वन थर्ड जो है हम लोग अनुबंध से यानी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे उनको जोड़ेंगे। जबकि यह पहले क्या था, 50-50% था, तो यह चेंज हो गया अब क्या, दो तिहाई यानी 67% और वन थर्ड। तो समझ में आई बात? तो ये फैक्ट है, ये तो खबर थी। अब आइए थोड़ा सेबी के बारे में हम लोग जान लेते हैं। Security exchange board of India, security exchange board of India का काम क्या है, यह जो है इसकी स्थापना के पीछे कारण क्या था? तो सेबी की स्थापना का मुख्य उद्देश्य ही है, इसका जो मेन एम्स एंड एब्जेक्टिव्स है वह यह है कि स्टॉक मार्केट में चलने वाले अलग-अलग तरह के गलत सौदों पर रोक लगाना था। यही कारण है कि सेबी की स्थापना की गई। यानी कह सकते हैं जो इन्वेस्टर्स होते हैं एंड जो मालिक होते हैं, यानी कंपनी के जो मालिक होते हैं, जो बड़ी-बड़ी कंपनियां होती हैं, उनके जो मालिक होते हैं उनके बीच में पारदर्शिता उपलब्ध करने के लिए यह स्थापना की गई थी। तो दोस्तों इसकी स्थापना 12 अप्रैल 1988 को की गई थी, लेकिन इसको वैधानिक यानी स्टैच्यूटरी राइट, कानूनी अधिकार का मिला 30 जनवरी 1992 को। और इसका जो मुख्यालय है वह मुंबई में है और इसके जो चेयरमैन है अजय त्यागी हैं, ये भी याद रखिएगा। तो इसके जो अन्य और जो कारण है, तो स्टे जो स्टॉक मार्केट होता है, पार्टिसिपेंट एंड स्टॉक एक्सचेंज द्वारा नियमों की जो अनदेखी की जाती है, लोग उस पर जो है अवेयरनेस नहीं रहता है, इन सब के लिए लाना पड़ा। यानी स्टॉक का प्रीमियर पर बेचना, स्टॉक मार्केट में होने वाली इनसाइडर जो ट्रेडिंग होती है उसको उस पर कंट्रोल करने के लिए, स्टॉक मार्केट में शेयर की कीमतों को जानबूझकर लोग घटाते बढ़ाते नहीं हैं, तो उस पर भी यह नियंत्रण कंट्रोल स्थापित करता है। कौन? Security exchange board of India, याद रखेंगे। अब हम लोग बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। One of the most important news, ये जो है इसमें क्या है, more than 500 people and more than 100 elephant die every year in mutual conflict. यानी हर साल जो है 500 लोग तथा 100 हाथियों की मृत्यु होती है। तो ये तो रही आज की रिपोर्ट आई है। और दोस्तों याद रखिएगा कल 12 अगस्त है, तो कल ही जो है हाथी दिवस यानी विश्व हाथी दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड एलिफेंट डे मनाया जाता है। अब देखिए हाथी एक बहुत शांत स्वभाव का प्राणी है और पृथ्वी पर पाया जाने वाला, यानी कह सकते हैं स्थल पर यानी लैंड पर चलने वाला या पाया जाने वाला सबसे बड़ा मैमल्स है, यानी स्तनधारी जीव है। देखिए इसके बारे में मैंने बहुत सारे फैक्ट आपको दिए हैं एक एक करके। अब देखिए 12 अगस्त को यानी 2012 को यह लॉन्च किया गया था। 2012 के बाद से वर्ल्ड एलिफेंट डे मनाया जा रहा है। और वो क्यों मनाया जा रहा है? क्योंकि इनको बचाने, क्योंकि बहुत सारी कारणों से इनकी मृत्यु हो जाती है। अभी आप लोगों ने 2 महीने पहले सुना होगा केरल में 27 मई की घटना, अगर सुना हो पूरे देश में चर्चा का विषय बन गया था।
उसके मुंह में बम लगा दिया था और वह जो है हाथी मर गया। और तो इस वजह से जो है तो इनको बचाने के लिए इस तरह से इस दिवस को हम लोग याद करते हैं जिससे इनके संरक्षण प्रोटेक्शन के लिए कदम उठाया जा सके, इसीलिए दिवस मनाया जा रहा है। तो दोस्तों 2017 में इनकी जो गणना होती है हाथियों का जो सेंसस है, जैसे हम लोगों का सेंसस होता है ना, कितने साल पे होता है? एवरी 10 ईयर, यानी फर्स्ट टाइम हम लोगों का सेंसस कब हुआ था? 1872 में हुआ था कि नहीं? तो इसी तरह से इन हाथियों का भी सेंसस होता है एवरी 5 ईयर, तो हर 5 साल पे, यानी 2012 के बाद 2017 में हुआ था। तो 2017 में के हिसाब से लगभग 30,000 हाथी, यानी ऐसा अनुमान लगाया जाता है। और दोस्तों 2010 में अक्टूबर 2010 में भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु, ये कई बार आपके एग्जाम में आया हुआ है, यानी इन 2010 डिक्लेयर्ड नेशनल हेरिटेज एनिमल, यानी राष्ट्रीय विरासत पशु इसे घोषित किया गया। ये बहुत one of the most important, इसको याद रखिएगा आप लोग। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले फैक्ट में, यानी अब पूछ लेगा कि भारत में सबसे ज्यादा हाथियों की संख्या, यानी अकॉर्डिंग टू 2017 एलिफेंट सेंसस, यानी हाथी जनगणना के आधार पर सबसे अधिक हाथियों की संख्या किस राज्य में है? फर्स्ट पे कर्नाटका है, आपने देखा यहां पे, सेकंड पे असम है और थर्ड पे केरला है। देखेंगे तो हाथियों की सर्वाधिक संख्या कहां है? कर्नाटक, उसके बाद असम, फिर केरल में है। और यहां पर मैंने आपको बता ही दिया है। फिर उसके बाद इनकी सहायता के लिए, इनको बचाया जा सके इसीलिए कॉरिडोर बनाया जा रहा है, 101 कॉरिडोर, तो 101 हाथी गलियारा बनाया जा रहा है। इसमें भी याद रखिएगा कि सबसे ज्यादा एलिफेंट कॉरिडोर किस राज्य में है, तो वो है वेस्ट बंगाल में, उसके बाद तमिलनाडु है, फिर उत्तराखंड है। ये भी याद रखिएगा फैक्ट। अब देखिए यहां पर some important fact about elephant. तो दोस्तों एलिफेंट किस परिवार से बिलोंग करता है, इसकी फैमिली क्या है, तो उसको कहते हैं एलिफेंटिडी, परिवार का सदस्य है। और इसका जो ऑर्डर है वो है प्रोबोसिडिया, इसका क्रम है। तो इनके जंतु वैज्ञानिक नाम, तो एशियाई हाथी को क्या कहेंगे? एलिफस मैक्सिमस, और अफ्रीकी हाथी को क्या कहेंगे? लोक्सोडोंटा अफ्रीकाना। याद रखेंगे, नाम की दो प्रजातियां पाई जाती हैं। और दोस्तों ये वेजिटेरियन होते हैं, शाकाहारी जीव हैं। एक दिन में 300 पाउंड यह भोजन खा सकता है। और दोस्तों इसका जो उम्र होता है 70 वर्ष यह जीवित रहता है। एक सामान्य हाथी के दिल का वजन 27 से 46 पाउंड होता है, यानी 27 टू 46 पाउंड। और दोस्तों एलिफेंट की जो स्किन होती है, आप देखते हैं ना कितनी मोटी चमड़ी होती है, तो ये एक इंच की मोटी होती है। हाथी का ब्रेन होता है, मस्तिष्क काफी विकसित होता है, जो कि सभी स्तनधारियों में सबसे बड़ा भी होता है। हालांकि इसका मस्तिष्क इंसान की तुलना में 3 से 4 गुना बड़ा होता है, लेकिन शारीरिक अनुपात की दृष्टि से देखें तो यह अपेक्षाकृत छोटा ही होता है। तो यह 16 वर्ष की आयु के बाद रिप्रोडक्शन इसमें शुरू हो जाता है, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। और इसमें भ्रूण धारण करने, याद रखेंगे कि हाथी का जो प्रजनन काल होता है सभी जानवरों से अधिक होता है, 22 महीने, 22 मंथ्स के बाद यह बच्चे को जन्म देता है। और दोस्तों इनका कलर जो है हाथी का स्लेटी भूरे रंग का होते हैं, लेकिन कुछ सफेद हाथी भी कहलाते हैं। तो सफेद हाथी को एल्बिनो कहा जाता है और बड़ा पवित्र माना जाता है, खासकर म्यांमार, थाईलैंड। थाईलैंड को सफेद हाथियों का देशी कहा जाता है दोस्तों। और थाईलैंड की राजधानी क्या है? बैंकॉक है। और बैंकॉक किस नदी के किनारे बसा है? चाओ फ्राया नदी के किनारे बसा है। ऐसे प्रश्न आ जाते हैं। सबसे अधिक रबड़ का उत्पादन कौन करता है? थाईलैंड करता है। इसी तरह से याद रखिएगा स्वतंत्र भूमियों का भी देश कहा जाता है इसको, थाईलैंड को। ध्यान रखेंगे, हमेशा इंडिपेंडेंट रहा, इसके ऊपर कोई आधिपत्य नहीं किया था। तो इस तरह से ये हाथियों के बारे में था महत्वपूर्ण बिंदु, याद रखेंगे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, एक और जो है महत्वपूर्ण, one of the most important news is national infrastructure pipeline online dashboard. दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि कोरोना नामक महामारी की वजह से अब काम तो नहीं रुक सकता है, उसी को देखते हुए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हमारे देश की जो फाइनेंस मिनिस्टर कौन है, निर्मला सीतारमण, यहीं से एक प्रश्न आपका शुरू हो गया। तो यह जो एनआईपी है यानी national infrastructure pipeline online dashboard पे, यानी केंद्रीय वित्त और कारपोरेट मामलों की जो मंत्री हैं कौन, निर्मला सीतारमण ने national infrastructure pipeline online dashboard का उद्घाटन किया है। तो ये ध्यान रखेंगे। और डैशबोर्ड को इंडिया इन्वेस्टमेंट ग्रिड पर होस्ट किया जा रहा है, ये बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। पूछ लेगा किस ग्रिड पे किया जा रहा है, तो इंडिया इन्वेस्टमेंट ग्रिड पर इसको होस्ट किया जा रहा है, ये ध्यान रखेंगे। और इस कार्यक्रम को संबोधित करते हुए निर्मला सीतारमण ने कहा कि एनआईपी से यानी national infrastructure pipeline is help to Atmanirbhar Bharat, यानी आत्मनिर्भर भारत विजन को प्रोत्साहन मिलेगा इस योजना से। यह बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है दोस्तों। 2019-20 के बजट में बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के लिए 100 लाख करोड़ रुपए, कितने? 100 लाख करोड़ रुपए की घोषणा की थी। और दोस्तों बता दें कि इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मंत्री जी ने यह बताया कि 2020 से 25 के बीच में 111 लाख करोड़ रुपए का अनुमानित बुनियादी ढांचा निवेश किया जाएगा नेशनल, यही कह सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के माध्यम से। तो दोस्तों 2025 तक हम 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी को तैयार करने में यह बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होगा इस प्रोजेक्ट का, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन प्रोजेक्ट। तो इन्वे-, इंडिया इन्वेस्टमेंट ग्रिड समझ में आया, इसको ध्यान रखेंगे। और आईआईजी का विकास और प्रबंधन इन्वेस्ट इंडिया द्वारा किया जा रहा है। और दोस्तों ध्यान रखिएगा कि IIG serves as the gateway to investment in India, यानी प्रवेश द्वार के रूप में यह कार्य कर रहा है, गेटवे के रूप में कार्य कर रहा है। तो यह भी इंपॉर्टेंट न्यूज है, ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं हम लोग समाचार में विभिन्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व, यानी various national and international personalities in news, यानी आज के न्यूज़पेपर में जो इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, यूएस रेसलर हैं। US wrestler James Kamala Harris dies aged 70, यानी 70 वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है। फॉर्मर रेसलर जेम्स हैरिस, इनको कमला के रूप में जाना जाता था, यानी he was also known as Kamala. और Harris Hulk Hogan, the Undertaker, Andre the Giant सहित खेल मनोरंजन के इतिहास के सबसे बड़े सुपरस्टार के साथ, यानी कह सकते हैं इनको नाम लिया जाता है। और यह जो है हैरिस ने 1984 में रेसलिंग बोबो ब्राजील के संरक्षण के तहत कुश्ती में अपना कैरियर शुरू किया था। तो यह अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व है, आप देख रहे हैं इस तरह के भी। तो यह युगांडा गैंट, यानी युगांडा विशाल एक अनूठा चरित्र था जिसने यादगार तरीके से रिंग के अंदर और बाहर दोनों का संचालन किया था इन्होंने, तो इसलिए बड़े चर्चित व्यक्ति थे दोस्तों। युगांडा जो गैंट के रूप में उन्होंने, ए, अन-, यूनिक कैरेक्टर जो है निभाया था, तो इसलिए आज व्यक्तित्व में इंटरनेशनल व्यक्तित्व है, याद रखिएगा। और दोस्तों युगांडा नाम का देश भी है, ये किस महाद्वीप में, अब सीधे पूछ लेगा आप लोगों के वनडे एग्जाम में कि युगांडा किस महाद्वीप के अंतर्गत आता है, अफ्रीका, यूरोप या एशिया महाद्वीप या दक्षिण अमेरिका महाद्वीप। तो दोस्तों यह अफ्रीका महाद्वीप के अंतर्गत आता है, इसकी राजधानी कंपाला है, याद रखेंगे। युगांडा की कैपिटल क्या है, कंपाला है, ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं आज की बुक्स एंड अवार्ड्स में। आज जो समाचार पत्रों में दिया है वह है आज की बुक्स हमारे देश के उपराष्ट्रपति कौन है, वेंकैया नायडू। तो vice president of India 3 year in office has been completed. तो भारत के उपराष्ट्रपति के 3 वर्ष पूरे होने पर उन्होंने एक पुस्तक है, उसका नाम याद रखिएगा, कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग पुस्तक का विमोचन किया। तो दोस्तों आपके एग्जाम में यह ध्यान रखना कि हर वर्ष लगभग एक पुस्तक आ ही जाती है, जितने भी चर्चित व्यक्तित्व हैं, चाहे वह नरेंद्र मोदी हो, चाहे वह शशि थरूर हो, चाहे वह पीवी नरसिम्हा राव हो, चाहे अरुंधति रॉय हो, चाहे अभी देखिए कुछ दिन पहले हम लोगों ने रॉ नामक पुस्तक की किताब की बात की थी, यादव जी ने लिखा था। तो इस तरह से इन लोगों का, अब देखिए किताबों को भी क्या है कि एक लिस्ट बना लीजिए, दस दस का एक साइड। अब जैसे एपीजे अब्दुल कलाम साहब हैं, तो इनकी किताबें आपको याद रहनी चाहिए, यानी ignited minds, wings of fire, ये सारी मतलब three billion people of the rural world, बहुत सारी किताबें इन्होंने लिखा है। इन सब का एक जगह संकलन आपके पास होना चाहिए, यानी एक जगह आप लिखते चलेंगे तो एग्जाम के समय में याद करने में बहुत आसानी होगी। जैसे शशि थरूर की किताब है द सेल फोन, जो है बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार पुस्तक एग्जामों में आ चुकी है। इसी तरह से अरुंधति राय की the God of small things, इसके लिए उसको बुकर प्राइज मिला था। इसी तरह से अरविंद अडिगा की व्हाइट टाइगर, उसको भी बुकर पुरस्कार मिला था। तो ये बुकर पुरस्कार, पुरस्कारों में हम चर्चा करेंगे, यानी साहित्य जगत का सबसे सर्वश्रेष्ठ अवार्ड माना जाता है बुकर अवार्ड। तो इन सब में अब देखिए किसको मिलता है, पुस्तकों को मिलता है। इसी तरह से Anita Desai, inheritance of loss, 2006 में उनको बुकर अवार्ड मिला था इसी पुस्तक के लिए। तो इस तरह की इन पुस्तकों को जो पुरानी नई इन सब का संकलन, यानी कम से कम आपको 100 से 150 पुस्तकें हम याद करा देंगे। ऐसे ही दो दो पांच पांच पुस्तकें याद करते चलेंगे, कभी भूलेगा नहीं। खेल जगत के लोग भी किताबें लिखते हैं, उनकी भी याद रखिए। संगीत जगत के हैं उनकी अलग से बना लीजिए। फिर यह राजनीति जगत के जो व्यक्तित्व है उनकी किताबों को अलग कर लीजिए, जैसे अटल बिहारी वाजपेयी की पुस्तक मेरी इक्यावन कविताएं, जैसे प्रणब मुखर्जी की टर्बुलेंट ईयर्स उनकी किताब थी, एपीजे कलाम साहब की किताबें। तो यह सारी किताबों को एक एक जगह हम लोगों को, यानी हर मतलब जैसे नहीं दस दस पुस्तकों को एक संकलन बनाइए। आप देखिए कि आपके एग्जाम में निश्चित रूप से वहीं से आ जाएंगी पुस्तक और कभी गलत नहीं करेंगे। तो यह राजनाथ सिंह ने विमोचन किया और इसमें पॉइंट्स दिया गया है कि इस पुस्तक में उपराष्ट्रपति ने विदेशी यात्राओं, विश्व के नेताओं से उनकी जो बातचीत हुई, विभिन्न देशों में भारतीय प्रवासियों को उनके संबोधन से संबंधित घटनाओं को उन्होंने इसमें शामिल किया, यानी विभिन्न प्रकार के इवेंट्स के बारे में उन्होंने इस पुस्तक में डाला है और बताया है। फॉरेन विजिट्स जो जहां वो गए थे, उनका जो अनुभव रहा, उनका एक्सपीरियंस रहा, उसको उन्होंने इस किताब में उतारा है। अब हम लोग स्पोर्ट न्यूज में आते हैं। स्पोर्ट न्यूज में है Juventus selected Ronaldo as the most valuable player of 2019-20। तो दोस्तों पुर्तगाल के फुटबॉलर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। अब ये तो रही खबर, तो पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो को इटली का जो क्लब है जुवेंटस, ये 2019-20 सत्र के लिए सबसे वैल्यूएबल यानी मूल्यवान खिलाड़ी के रूप में इसे चुना है। क्यों? क्योंकि उन्होंने इस सत्र में 37।
गोल किए थे और एक सत्र में सर्वाधिक गोल करने वाले फेलिस बोरेल का 80 साल का पुराना रिकॉर्ड इन्होंने अपने नाम किया है। यानी इससे पहले 1933 एंड 34 में इटली की लीग सीरी ए डिफेंट मेट्रोपा कप में कमाल किया था। तो दोस्तों ये तो रही खबर। अब थोड़ा सा क्रिस्टियानो रोनाल्डो के बारे में जान लीजिए। इनका पूरा नाम है क्रिस्टियानो रोनाल्डो dos Santos आइवेरो। इनका निक नेम है C Ronaldo, C R seven, Ronnie, rocket Ronaldo भी कहा जाता है। और इनका बर्थडे ये है 5 फरवरी को होता है। महान प्लेयर हैं, इनको भी याद रखना पड़ेगा। और इनका जो बर्थ प्लेस है वह पुर्तगाल है। दोस्तों पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन है। पुर्तगाल में एक अपोर्टो पोर्ट है, उसे वाइन पोर्ट के नाम से जाना ही जाता है। मेडीरा द्वीप है, बहुत ही सुंदर द्वीप है, वहीं पर इनका जन्म स्थान हुआ था। तो किस टीम के लिए यह जो है, किसी टीम के लिए स्पेनिश क्लब रियल मैड्रिड और पुर्तगाल राष्ट्रीय टीम यह खेलते हैं। यानी for which team do Spanish club Real Madrid and Portugal national team play. यानी यहां पर देखिए, इसको थोड़ा ठीक कर लीजिएगा कि यह स्पेनिश क्लब रियल मैड्रिड के लिए खेलते हैं और पुर्तगाल राष्ट्रीय टीम के लिए, ये ध्यान रखेंगे। इन्हें बैलन डियोर अवार्ड सबसे हाईएस्ट अवार्ड होता है फीफा का, तो फुटबॉल का सबसे हाईएस्ट अवार्ड। और जो देखिए कितनी बार खेल जगत का सबसे हाईएस्ट अवार्ड है और इस अवार्ड को इन्होंने 5 बार जीता है, ये ध्यान रखिएगा। और Cristiano Ronaldo also hold the record for winning of the world soccer player of the year 5 time, ध्यान रखेंगे, तो यह इंपॉर्टेंट है। और अभी तक इन्होंने 654 गोल किए हैं। तो देख रहे हैं कितने फैक्ट हैं इनके बारे में, यह इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट इनको याद रखिएगा। जैसे फीफा में सबसे ज्यादा 5 बार इनको अवार्ड मिला है, ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं हम लोग आईपीएल 2020, Baba Ramdev company Patanjali also in race to become IPL sponsor. दोस्तों आप देख रहे हैं कि आत्मनिर्भर भारत की ओर हम कितनी तेजी से बढ़ रहे हैं और हमारे देश की कंपनियां आज इस तरह के कार्यों में आगे आ रही हैं। ये बहुत ही फक्र की बात है। यानी after Vivo pulled out, BCCI is looking for new sponsor. यानी वीवो के जाने के बाद नया स्पॉन्सर ढूंढ रहा है भारतीय क्रिकेट कंट्रोलर बोर्ड। और दोस्तों इसकी जो घोषणा होगी वो 18 अगस्त को होगी। और इसमें और जो लाइन में थे, जो Jio, Amazon, Tata group, Dream Eleven, Adani group, education startup BYJUs, जिसकी क्लास हम लोग ले रहे हैं, तो BYJUs भी है। लेकिन यहां पर बात की जा रही है कि चीनी सामान का, चीनी वस्तुओं का बहिष्कार करने की बात की जा रही है। तो ऐसे में जो चीनी जो चीनी कंपनियों से जुड़े हैं उनको इसमें नहीं डाला जाएगा। ऐसे में पतंजलि की दावेदारी काफी महत्वपूर्ण हो जाती है दोस्तों। तो ध्यान रखेंगे पतंजलि कंपनी किसकी है? बाबा रामदेव की है। शुद्ध कह सकते हैं देसी कंपनी है, हिंदुस्तानी कंपनी है, हमारे देश की कंपनी है, इसको याद रखेंगे। अब हम लोग थोड़ा सा आईपीएल के बारे में जानना चाहेंगे। तो आईपीएल यानी इंडियन प्रीमियर लीग कब लॉन्च हुआ था? 2007 में, और पहला जो एक जो सीजन खेला गया था 2008 में। अब तक कितने सीजन हो चुके हैं? 12। तेरहवां कहां होगा? कोरोना की वजह से दोस्तों याद रखिएगा कि यह इस बार यूएई में हो रहा है। यह अप्रैल मई में ही खेला जाता है, लेकिन इस बार कोरोना की वजह से यह बढ़ा दिया गया है। इसमें कुल टीमें 8 हैं, खिलाड़ी आपको पता ही है 11 होते हैं। इसमें 20 करोड़ की धनराशि यानी अप्रैल से मई के बीच में यह होता है। और दोस्तों इसमें एक दो और पॉइंट्स हैं बहुत महत्वपूर्ण हैं, जैसे ऑरेंज कैप और पर्पल कैप सुना है? तो ऑरेंज कैप किसको दिया जाता है? यानी आईपीएल के सीजन में जो बल्लेबाज सबसे अधिक रन बनाता है उसको ऑरेंज कैप दिया जाता है। समझ में आई बात? और पर्पल कैप किसको दिया जाता है? जो बॉलर होता है, बॉलर्स को दिया जाता है, जो सबसे अधिक विकेट लेता है उसको पर्पल कैप दी जाती है। समझ में आई बात? तो इस तरह से जो है यह आईपीएल का, और आईपीएल में अभी तक सबसे ज्यादा बार यानी 2008 से स्टार्ट हुआ है और अभी तक पूछा जाए तो सबसे ज्यादा बार जो विजेता रहा है वह कौन रहा है आईपीएल का, बता सकते हैं? तो सबसे ज्यादा बार ध्यान रखेंगे मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग, ध्यान रखेंगे। यानी मुंबई इंडियंस 2019 में जीता है, मुंबई इंडियंस 2017 में भी जीता है, मुंबई इंडियंस 2015 में जीता है, मुंबई इंडियंस 2013 में जीता है। और उसके बाद चेन्नई सुपर किंग आता है जो सबसे ज्यादा जीता है, महेंद्र सिंह धोनी जिसके कैप्टन है, 2010 में जीता था चेन्नई सुपर किंग। उसके बाद जो है आप देखेंगे 2011 में भी जीता था चेन्नई सुपर किंग। उसके बाद आप देखेंगे तो चेन्नई सुपर किंग 2018 में भी जीता था। और पहला अगर आईपीएल पूछा जाए कौन जीता था तो राजस्थान रॉयल, याद रखेंगे। और 2008 में उसमें उसके कैप्टन कौन थे? शेन वॉर्न। वो कहां के थे? ऑस्ट्रेलिया के बहुत मशहूर बॉलर हुआ करते थे, अब उन्हें संन्यास ले लिया है, तो ध्यान रखेंगे। तो इस सम, इससे संबंधित इसी तरह से हम लोग चर्चा करते रहेंगे खेलों में फैक्ट्स की। अब आगे बढ़ते हैं आज का दिस डे इन हिस्ट्री। तो दोस्तों 1347 में अलाउद्दीन हसन गंगू ने राजसी सत्ता हासिल की और बहमनी वंश की स्थापना की थी, यानी establish the Bahmani dynasty, Bahmani सल्तनत, यानी दक्कन का यह एक इस्लामी राज्य था और इसकी स्थापना 1347 में की गई थी। तो यानी तुर्क अफगान सूबेदार था अलाउद्दीन हसन गंगू, ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से यह महत्वपूर्ण है डेट, इसमें ध्यान रखेंगे, दक्षिण भारत में था ये पूरा। इसके बाद दूसरा जो महत्वपूर्ण है, Birth German teacher Friedrich Ludwig who laid the foundation of the gymnastic in the world, यानी दुनिया में जिम्नास्टिक की नींव रखने वाले जर्मन शिक्षक फ्रेडरिक लुडविग का जन्म आज ही के दिन हुआ था। और दोस्तों खुदीराम बोस, ये तो आप लोगों ने नाम सुना होगा, यानी जिस उम्र में लोग किताबें पकड़ते हैं और खुदीराम बोस उस समय फांसी के तख्त पर लटक रहे थे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण कह सकते हैं, स्वतंत्रता सेनानी में नाम में इनका दर्ज है खुदीराम बोस। यानी सोचिए मात्र उनकी उम्र क्या थी, 1889 में उनका जन्म हुआ था और 1908 में उनको आज ही के दिन फांसी दे दी गई। यानी लोग ऐसे में कैरियर, अपने कैरियर बनाने के बारे में सोचते हैं, अपनी पढ़ाई के बारे में सोचते हैं, और वह युवा देश की आजादी के लिए, तो उस उम्र में ऐसे क्रांतिकारी निकला जो सूली पर चढ़ गया। महज 18 वर्ष की उम्र में सोचिए उसने अपनी जान न्यौछावर कर दी। यानी 3 दिसंबर 1889 को बंगाल में मिदनापुर जिले के हबीबपुर गांव में इनका जन्म हुआ था खुदीराम बोस। ये बहुत छोटे थे तो इनके माता-पिता का निधन हो गया था। 1905 में बंगाल विभाजन के बाद खुदीराम बोस देश को आजादी दिलाने के लिए आंदोलन में कूद पड़े। सत्येन बोस के नेतृत्व में खुदीराम बोस ने अपनी क्रांतिकारी जीवन की शुरुआत की थी, स्टार्ट किया था उसी समय। और वह जो है अंग्रेजी हुकूमत के एकदम खिलाफ थे। क्लास नाइन्थ में ही उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी। उसके बाद जंग आजादी में कूद पड़े और स्कूल छोड़ने के बाद खुदीराम रिवोल्यूशनरी पार्टी के सदस्य बने और वंदे मातरम का जो है पैम्पलेट वितरित करने लगे, डिस्ट्रीब्यूट करते थे। और 6 दिसंबर 1907 को बंगाल के नारायणगढ़ रेलवे स्टेशन पर किए गए बम विस्फोट की घटना में भी बोस शामिल थे। यानी इसके बाद एक क्रूर अंग्रेज अधिकारी किंग्सफोर्ड को मारने की जिम्मेदारी इनको दी गई। हालांकि और उसमें उन्हें प्रफुल्ल चंद चाकी का साथ मिला था, लेकिन दोनों बिहार के मुजफ्फरपुर जिले पहुंचे और एक दिन मौका देखकर किंग्सफोर्ड की बग्घी पर बम फेंका, लेकिन दुर्भाग्य से उस दिन वह बग्घी में था नहीं और वह बच गया, जिसमें उसकी पत्नी और बेटी की मृत्यु हो गई। यही कारण है कि उनको वहीं पर गिरफ्तार कर लिया गया। हल खुदीराम बोस को फांसी की सजा दी गई और प्रफुल्ल चंद चाकी ने तो खुद को गोली मार ली थी। तो यह जो है हमारे देश के इन लोगों का इतिहास, इन्हों की, इन्हीं की वजह से आज हम स्वतंत्र हैं, आज स्वतंत्र रूप से बोल सकते हैं। और दोस्तों 1948 में ही आज ही के दिन लंदन यानी ब्रिटेन के लंदन में समर ओलंपिक की शुरुआत हुई थी, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की शुरुआत हुई थी, याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं हम लोग, अगला है 1961 में Dadra Nagar Haveli merge with India and made it a union territory, यानी केंद्र शासित प्रदेश बना। दोस्तों 1961 में ही मैंने कल भी बताया था कि पुर्तगाली सबसे पहले आए थे और सबसे बाद में 1961 में गए।
और वर्तमान में भी देखा जाए तो दादर नगर हवेली दमन दीव, ये इन दोनों का कोलेब्रेशन हो गया है, मर्ज कर दिया गया है, एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। और 1960 में आज ही के दिन चाड, ये एक देश है अफ्रीका महाद्वीप का, लैंड लॉक्ड कंट्री है, यानी चारों ओर से स्थलों से घिरी हुई है। यहीं पर एक झील भी है, उसका नाम है चाड झील, यानी अफ्रीका महाद्वीप की तीसरी सबसे बड़ी, यानी third largest lake in Africa continent is Chad lake. और इसको जो है टच करते हैं चार देश, चाड देश खुद टच करता है, कैमरून करता है, नाइजीरिया करता है, और साथ साथ कौन करता है, नाइजर करता है। तो ये चार देश मैप में जरूर देखिएगा दोस्तों, ये कभी भूलेगा नहीं, आपको दे देगा निम्नलिखित में से कौन सा देश अफ्रीका महाद्वीप का चाड को स्पर्श नहीं करता है। और चाड की राजधानी क्या है, नजेमना। कैमरून की राजधानी क्या है, युडाम्बे। नाइजीरिया की राजधानी क्या है, अबूजा। और नाइजर की राजधानी क्या है, नियामे। दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश वह, यानी अफ्रीका महाद्वीप का पॉप-, मोस्ट पॉपुलस कंट्री जो है वह नाइजीरिया ही है। दोस्तों यहीं पर एक आतंकवादी संगठन है बोको हराम, बहुत ही खतरनाक आतंकवादी संगठन है, 2001 से सक्रिय है और दसों हजार लोगों की हत्या कर चुका है। तो यह जो है इसी तरह से ऐसे खबरों को कनेक्ट करेंगे बहुत आसान हो जाएगा। दोस्तों कोई भी चीज पढ़ो तो उसको history, polity, geography, economy, science सभी के एस्पेक्ट से देखो, तभी आप देखना कि आपका कंप्लीट तैयारी होगा। जैसे मान लीजिए आप दिल्ली के बारे में पढ़ रहे हैं, दिल्ली में कोई घटना घटित हुई तो अब उसका ऐतिहासिक महत्व क्या है, उसका भौगोलिक महत्व क्या है, उसका जो है आर्थिक महत्व क्या है, सभी पर चर्चा, उसको हर एंगल से देखने का प्रयास करिए। अब जैसे हम बात करें दिल्ली को इतिहास में अगर ले जाएं तो इसका प्राचीन नाम इंद्रप्रस्थ है, इसको तोमरों ने बसाया था। मध्यकाल में भी इसका स्थान है, मध्यकाल में भी जो है सल्तनत पीरियड में भाई वास्तविक संस्थापक दिल्ली का कौन था, इल्तुतमिश। फिर मॉडर्न हिस्ट्री में भी इसका योगदान है भाई। 1857 के विद्रोह में 1857 जो रिवोल्ट था उस समय कौन यहां से लीडरशिप कर रहा था, बहादुर, बहादुर शाह जफर था कि नहीं। तो इस तरह से मॉडर्न हिस्ट्री आपने मेडुअल, मॉडर्न, एंशिएंट सबसे कनेक्ट कर दिया कि नहीं। अब इसी को अगर ज्योग्राफी से कनेक्ट करना हो तो कैसे करोगे, यानी वर्ल्ड एंशिएंट फोल्डेड माउंटेन, यानी विश्व की प्राचीनतम वलित पर्वत श्रृंखला अरावली, और जो कि अब क्या है, now it is an residual mountain because of erosion, यानी अपरदन की वजह से अब यह एक अवशिष्ट पर्वत श्रृंखला रह गई है दोस्तों। तो अरावली में, दिल्ली में अरावली को दिल्ली कटक के नाम से जाना जाता है। और क्या विशेषता है, Delhi is situated on the bank of Yamuna river, जो कि यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। और तो इस तरह से आपने देखा भौगोलिक। अब पॉलिटिकल हम बात करते हैं तो अभी मैंने कुछ देर पहले ही बोला था सुप्रीम कोर्ट कहाँ है, दिल्ली में ही है। तो सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद 124। और दोस्तों केंद्र शासित प्रदेश जिसका खुद का अपना हाई कोर्ट भी है वो भी नई दिल्ली। तो हाई कोर्ट किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 214। संसद कहाँ है? नई दिल्ली में है। और संसद किस आर्टिकल में है? आर्टिकल 79 में। और संसद के कितने अंग होते हैं? तीन, राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा। राष्ट्रपति किस आर्टिकल में है? आर्टिकल 52 में भारत का प्रेसिडेंट होगा। आर्टिकल 79 में बताया मैंने संसद होगा। आर्टिकल 80 में राज्यसभा होगा। आर्टिकल 81 में क्या है? लोकसभा है। तो इस तरह से आप पढ़ेंगे तो बहुत आसान हो जाएगा परीक्षा में। तो ऐसे ही कनेक्ट करके पढ़ने की आदत डालिए। आइए अब दोस्तों आज के let us talk about some important facts, यानी हम लोगों का जो चल रहा था संविधान सभा से संबंधित, आज भी हम लोग संविधान सभा की बातों को आगे बढ़ाएंगे। दोस्तों इसमें दिया गया है पहला पॉइंट देखिए, संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या, डायरेक्ट आपके प्रीलिम में आया हुआ प्रश्न है। SSC बैंक, बैंकिंग में तो आता नहीं है, बैंकिंग अवेयरनेस आता है, आप लोगों को पता है होना चाहिए। यह जो है SSC, दिल्ली पुलिस, अन्य बहुत सारे एग्जाम है, सीएचएसएल है, स्टेनोग्राफर है, बहुत सारे एग्जामों में यह पूछा जाता है। और इस जिसमें से पूछ लेता है ये कहां से कौन, 292 ब्रिटिश प्रांतों के थे, याद रखिएगा यह ब्रिटिश प्रोविंस से। एंड 4 क्या था, कमिश्नरी से थे। एंड 93 कहां से थे, they are represent princely state, यानी देसी रियासतों से संबंधित थे। अकॉर्डिंग टू कैबिनेट मिशन 1946 में कल हमने चर्चा की थी, तो उसी के आधार पर संविधान सभा के लिए चुनाव हुआ था। तो 389 सदस्यों में प्रांतों के लिए 296, सारे लोगों का नहीं हुआ था, 296 सदस्यों के लिए चुनाव हुआ था, जिसमें कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर के आई 208 सीटें लेकर के, मुस्लिम लीग 73 सीटें और 15 अन्य जो रीजनल पार्टीज थी जैसे यूनियनिस्ट पार्टी, इन सब यह जीत करके आई। तो दोस्तों इसमें एक हैदराबाद रियासत थी जो कि वह सम्मिलित नहीं हुई थी। मुस्लिम लीग भी बहिष्कार कर रहा था संविधान सभा का। दोस्तों अनुसूचित जनजातियों की संख्या 33 थी, महिलाओं की संख्या 12 थी और संविधान के कुल निर्माण में जो समय लगा 2 साल 11 माह 18 दिन और 6.4 करोड़ रुपए का खर्च आया था। ये सब फैक्ट है, इनको याद रखिएगा। और 114 दिन तक यानी संविधान का जो कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट था उस पर बहस हुई थी। कितने दिन तक? 114 दिन तक। 7000 से ज्यादा बार संशोधन किया गया, तब जाकर के संविधान का निर्माण हुआ और अंगीकृत किया गया। कब? 26 ऑफ नवंबर 1949 को। इसीलिए 26 नवंबर को हम लोग संविधान दिवस मनाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाते हैं। और दोस्तों जब उस समय कितने आर्टिकल थे? 22 भाग थे, 395 आर्टिकल, 8 अनुसूचियां थी, जबकि वर्तमान में 12 अनुसूचियां हो गई हैं और 25 भाग हो गए हैं और अनुच्छेद चार सौ फोर सिक्सटी सेवन ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से इनको याद। और फिर 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई थी। उसी दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को राष्ट्रपति घोषित कर दिया गया था। उसी दिन हम लोग झंडे को भी मान लिए थे। और 26 जनवरी 1950 को भारत एक रिपब्लिकन कंट्री बना, गणराज्य बना। गणराज्य, गणतंत्र शब्द कहां से लिया गया है? फ्रांस के संविधान से। दोस्तों आगे हम लोग चर्चा करेंगे। हमारे संविधान को उधार का थैला कहा जाता है, हमने कई जगहों से बारो किया है इसको, तो इसीलिए उधार का थैला कहा जाता है। गणतंत्र का मतलब ही होगा कि यहां वंशानुगत शासन नहीं होगा, यहां पर यानी कि जनता के द्वारा, यानी सबसे सर्वोच्च असीम शक्ति जो होगी वह देश की जनता में होगी। जनता ही चुनकर जिसको भेजेगी वही देश का नेतृत्व करेगा। तो ये रहा आज का इंपॉर्टेंट फैक्ट। आज हम लोग प्रैक्टिस क्वेश्चन में तेजी से आंसर दीजिएगा, बहुत ही सरल क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आइए बात करते हैं, where is the headquarter of University Grant Commission? New Delhi. दोस्तों एकदम कंफर्म है। अगला है, दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने भारत आधारित अंतरराष्ट्रीय यात्रियों के लिए किस नाम से एक वेब पोर्टल बनाया है, यानी विकसित किया है, यानी by what name has Delhi International Airport developed a web portal for India based international travellers? Air Suvidha, याद रखेंगे। अगला है, भारतीय प्रतिभूत और विनिमय बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? दोस्तों मैंने बताया था 12 अप्रैल 1988 को, और उसको जो है एक सांविधिक निकाय जो है कानूनी निकाय बना था कब? उन्नीस सौ बयानबे को, ध्यान रखेंगे। अगला है महत्वपूर्ण, सफेद हाथियों का देश किसे कहा जाता है? दोस्तों थाईलैंड को कहा जाता है। मैंने बताया भी था बैंकॉक इसकी राजधानी है और चाओ फ्राया नदी के किनारे बसा है। बांग्लादेश नहीं होगा, बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? जकार्ता है। सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर सिटी है। 100% अर्बनाइज्ड कंट्री है सिंगापुर, यानी शत प्रतिशत नगरीकृत देश है। अर्बनाइज्ड कंट्री कौन सी है? वह है सिंगापुर। और विश्व का सबसे बड़ा मुस्लिम आबादी वाला देश कौन सा है? इंडोनेशिया। इंडोनेशिया को द्वीपों का देश कहा जाता है, कंट्री ऑफ आइलैंड्स, यानी 13,977 द्वीप हैं, लगभग 14,000 आइलैंड यहां पाए जाते हैं, जिसमें महत्वपूर्ण जैसे आप लोगों ने सुना होगा जावा, सुमात्रा, कालीमंटन, सेलिबी, सुराबाया, ये सारे आइलैंड हैं, यहां पर लोग रहते हैं, तो ध्यान रखेंगे। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाल ही में जेम्स हैरिस का निधन हो गया, वे किस खेल से संबंधित थे? दोस्तों रेसलर थे, ध्यान रखेंगे। अब अगला जो है क्वेश्चन है, कनेक्टिंग, कम्युनिकेटिंग, चेंजिंग पुस्तक के लेखक भारत के वर्तमान राष्ट्र उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू, ये भी सही है। अगला है क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस देश के फुटबॉलर हैं? पुर्तगाल के हैं, जैसा कि अभी हमने बताया था। अगला है आईपीएल का फुल फॉर्म क्या है? इंडियन प्रीमियर लीग है, यह आपके एग्जाम में अक्सर आ जाता है। अगला है क्रांतिकारी खुदीराम बोस को फांसी कब दी गई? आज ही के दिन उन्नीस सौ आठ को दी गई। इस तरह से अगला क्वेश्चन है, संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो 26 नवंबर को मनाया जाता है। 1949 को अंगीकृत किया गया था कि नहीं? तो इसी दिन जो है यह मनाया जाता है। तो इस तरह से यह क्वेश्चन इनको फास्ट जो है किया करिए, क्योंकि देखिए टाइम का ही खेल है, जो टाइम मैनेजमेंट कर लिया वही सिलेक्शन पाएगा। Time and accuracy and speed, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इन पर आप लोगों को ध्यान देना है बच्चों। जैसे कि जीएस में ज्यादा से ज्यादा, जैसे मान लीजिए आप दिल्ली पुलिस में 50 क्वेश्चन जीएस का है, 50 क्वेश्चन में मैथ है, कंप्यूटर है, रीजनिंग है, तो उसको आप कैसे करेंगे? आप जो है कोशिश करिए कि इसको 10 से 15 मिनट में निपटा दीजिए, जैसे मैथ और रीजनिंग के लिए आपको टाइम मिले। तो इस तरह से जो है फास्ट करने की कोशिश करिए। तो यह आज का हम लोगों ने बात किया। अगर हम लोगों की आज की क्लास अच्छी लगी हो तो जरूर आप लोग लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सभी बच्चों तक यह पहुंचे क्लास, ज्यादा से ज्यादा बच्चे इसका लाभ ले सके, ज्यादा से ज्यादा बच्चे सफल होंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा। आशा करता हूं कि आज की क्लास भी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू।